Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे bank Nifty के बारे में। देखो, कल जब मार्केट हमारा भागा था ना, मैंने आप लोगों से तभी एक बात बोल दी थी कि हो सकता है कल हमारा मार्केट साइडवेज हो जाए, लेकिन मुझे उम्मीद क्या थी, मुझे उम्मीद थी कि एक्सपायरी है तो हो सकता है कि मार्केट अच्छा मूव भी कर सकता है, बट हुआ क्या, ऐसा नहीं हुआ। मार्केट करता है एक बड़ा गैप डाउन, जिसका मैंने आपको टेलीग्राम पर अपडेट किया था, जाके एक बार चेकआउट करते हैं टेलीग्राम को। तो मैंने मॉर्निंग में कल रात को देखो आप लोग को मैंने बता दिया था मार्केट कल गैप डाउन होने वाला है, तो आप लोगों को बोला था कि भाई यहाँ पर ज्वाइन हो तो बढ़िया है आप लोगों के लिए। मॉर्निंग में आप लोग को एक पेपर ट्रेड मैंने प्रोवाइड किया, जो आप देख सकते हैं। bank Nifty का कॉल साइड में पैंतीस पॉइंट का यहाँ पर आपको मूव देखने को मिला। सो, एक ट्रेड हमारा बना मॉर्निंग में पच्चीस छब्बीस पॉइंट का आप लोगों को दिया। उसके बाद एक ट्रेड दिन में बना, उसके अलावा कुछ भी काम नहीं हुआ आज के दिन, because market ही इस तरीके का था। कुछ प्रॉफिट मेंबर्स के आपके सामने है। इवनिंग का काम ये रहा, U S D C A D में आपको अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया, देख सकते हो, before trade and after trade. उसके बाद U S D J P Y before trade and after trade. तो ये ब्लास्ट हुआ है आज के दिन, बट हमारे मार्केट ने ऐसी तैसी कर रखी है जो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम वाला फील हो रहा है मेरे को। ठीक है, मार्केट बहुत इजी नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो चुका है, लोगों के एस एल बहुत खाता है, मार्केट मूव ही नहीं करता है, फ्रस्ट्रेट कर देता है, तो लोग इसमें ओवर ट्रेडिंग ज़्यादा कर रहे हैं जैसा मुझे फील हो रहा है। चलिए, ये तो हो गई बात, ठीक है, कोई बात नहीं, it's okay. अब बात करें कि कल क्या हो सकता है, तो देखो मार्केट ने जो आज हाई बनाया ना, ऑलमोस्ट इक्यावन हज़ार चार सौ साठ का, तीन से चार बार टेस्टिंग किया, बट इसके ऊपर नहीं निकल पाया। हम चाहते हैं कल इसके ऊपर मार्केट निकले, यानी कि निफ्टी बैंक। Then उसके बाद हमको कुछ एक बढ़िया सी बुलिश कैंडल देखने को मिले, तब हम यहाँ पे ट्रेड प्लान करेंगे कॉल साइड के लिए, तब तक नहीं करेंगे। ठीक है, ये आपका एरिया है, इसके ऊपर क्लोजिंग आनी चाहिए कैंडल की, और उसके बाद हम कहीं ट्रेड प्लान करेंगे। अब डाउन साइड की बात करें तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला ये एरिया, यानी कि इक्यावन हज़ार तीन सौ पचहत्तर। उम्मीद क्या है, उम्मीद है इस एरिया तक आने की बस। अगर ये टूटेगा तो हम और डाउन साइड का प्लान करेंगे। डाउन साइड की प्लानिंग के लिए हमारे पास जो दूसरे एरिया है वो ये रहा कि अगर टूटेगा तो हमारा मार्केट ये एरिया और उसके बाद इक्यावन हज़ार तक हमारा मार्केट आ सकता है। ठीक है, ये पुट साइड की है। लेकिन अगर आप नोटिस करोगे तो market one two three four चार दिन से रेंज में है, रेंज ब्रेक किया, अगले दिन वापस रेंज में आ गया है। ठीक है, तो अभी भी उसी रेंज में, मैंने आपको पहले भी बोला था और कल भी एक चीज़ बोली थी कि अगर मार्केट हमारा ये जो रेड कैंडल है ना इक्यावन हज़ार छः सौ सत्रह, अगर इसके नीचे आएगा तो हम प्लान करेंगे फुल ये गैप कवर करने के लिए। एग्जैक्टली हुआ वही है, लेकिन मार्केट ने गैप डाउन करके वो किया। ठीक है, प्लान हमारा यही था कि पुट साइड के लिए हम यही प्लान करेंगे, क्योंकि जो रैली आई है वो हमारी कवर हो सकती थी, अगेन मार्केट वापस से इस रेंज में आ सकता था, तो मार्केट रेंज में आया, लेकिन आपको अपॉर्चुनिटी नहीं दिया कि आप पैसा बना पाएँ। That's it. ठीक है, तो बस इतना ही रखते हैं, बाकी तो सब ठीक ही है।
जब कुछ बना नहीं जाता तो ज़्यादा डिस्कशन का मतलब नहीं है, जब बनती हैं ट्रेड्स तो आपको उसके लिए एक्सप्लेन भी किया जाता है। सो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछो। Thank you so much, मिलते हैं आप लोगों से कल।